वैदिक ज्योतिष में नक्षत्रों की क्या भूमिका है? नक्षत्रों से भविष्यवाणियां कैसे की जाती हैं? नमस्ते, आज हम वैदिक ज्योतिष में नक्षत्रों की आकर्षक दुनिया में गोता लगा रहे हैं। नक्षत्र या चंद्र भवन 27 अलग अलग तारा समूह हैं जिनसे चंद्रमा अपने मासिक चक्र के दौरान यात्रा करता है। प्रत्येक नक्षत्र राशि चक्र के 13 डिग्री 20 तक फैला हुआ है और इसमें अद्वितीय गुण, कहानियां और देवता हैं। लेकिन वैदिक ज्योतिष में नक्षत्रों की क्या भूमिका है? आइए इसे समझते हैं। व्यक्तित्व लक्षण। नक्षत्र हमारे चरित्र, ताकत और कमजोरियों के बारे में गहरी अंतर्दृष्टि प्रकट करते हैं, जो राशि चिन्हों की तुलना में अधिक सूक्ष्म समझ प्रदान करते हैं। जीवन की घटनाएं। वे जन्म के समय चंद्रमा की स्थिति और उसके पारगमन के आधार पर करियर की सफलताओं से लेकर रिश्तों तक जीवन की प्रमुख घटनाओं की भविष्यवाणी करने में मदद करते हैं। संगति। दोनों भागीदारों के नक्षत्रों की तुलना करके, विशेष रूप से विवाह में, रिश्तों में अनुकूलता का आकलन करने में नक्षत्र महत्वपूर्ण हैं। दशा प्रणाली। वे ग्रहों की अवधि, दशा के समय का मार्गदर्शन करते हैं, जो विशिष्ट जीवन के अनुभवों और चरणों को इंगित करते हैं। नक्षत्रों के साथ भविष्यवाणियां चंद्रमा की स्थिति और अन्य ग्रहों के साथ इसकी बातचीत का विश्लेषण करके की जाती हैं। ज्योतिषी सटीक और व्यक्तिगत रीडिंग प्रदान करने के लिए नक्षत्र के शासक देवता, प्रतीक और अंतर्निहित प्रकृति को देखते हैं। नक्षत्रों को समझना हमारी ज्योतिषीय अंतर्दृष्टि को समृद्ध करता है और हमें जीवन की यात्रा को अधिक स्पष्टता के साथ नेविगेट करने में सक्षम बनाता है। आज के लिए बस इतना ही। कृपया अधिक ज्योतिष अंतर्दृष्टि के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।